हे दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा एक की रीजन क्यों कुछी लोग बहुत अमीर बन पाते हैं और क्यों जादतर लोग गरीब या फिर मिडल क्रास रह जाते हैं रॉबर्ट नाम का एक लड़का था जिसके दो बाप थे अब आप कुछ गलत मत समझेए पहला उसका खुद का था पर दूसरा उसके दोस्त का बाप था जिसे वो अपना मू बोला बाप मानता था पहले वाले ने पीएजडी की थी पर दूसरे ने कभी एड़ भी पास नहीं की थी दोनों बहुत ही स्मार्ट और हार्ड वाकिंग थे पर दोनों की सोच बहुत ही अलग थी और दोनों रॉबर्ट को अलग-अलग बाते सिखाते थे पहला बाप बोलता था कि पैसा सारे फसाद की जड़ है पर दूसरा बोलता था कि पैसा ना होना सारे फसाद की जड़ है पहला रॉबर्ट को हमेशा महेंगी चीजों के बारे में सोचने से मना करता था और कहता था कि वो हमारी हैसियत के बाहर है दूसरा उसे कहता था कि वो सोचे और अलग-अलग रास्ते ढूंडे जिससे वो सारी महेंगी चीज़े खरीच सके ये करने से उसका दिमाग तेज होगा और नए आइडियाज भी मिलेंगे पहला उसे कहता खूब महनत कर अच्छे से पढ़ लिख ताके तुझे बड़ी कमपणी में नौकरी लगे और तू बड़ा इंसान बन पाए दूसरा कहता था तूब पढ़ महनत कर पर खुद की कमपणी खोल ताके तूब सारी नौकरिया लोगों को दे पाए रॉबर्ट के पास एक एडवंटेश था उसने अपने दोनों बापों को अपनी अलग-अलग सोच के साथ बढ़ते और उनकी तरक्की देखी उसने अपना दिमाग लगाया और अपने दूसरे बाप की बाते मानी और फॉलो की जो के बाद में मायामी फ्लॉरिडा का सबसे अमीर इंसान बना और उसकी सिखाई बातों से उसने खुद करोडों कमाए जबकि उसका पहला बाप जिंदगी बर गरीब रह गया सबसे इंपोर्टन बातों में से एक बात जो रॉबर्ट ने अपने अमीर बाप से सीखी वो थी फाइनेंशल लीटरसी जिसका मतलब है एसेट्स और लाइबिलिटीज के बीच का डिफरेंस जानना अब आप गौर से सुनिए ये नॉर्मल कॉमर्स में सिखाए गए मीनिंग से थोड़ा अलग है रॉबर्ट ने काफी इजी शब्दों में उसका मेनिंग बताया है जो कि कुछ ऐसा है एसेट्स कोई भी वो चीज होती है जो आपको पैसे बना के दे या फिर आपके जेब में पैसे डाले और लायबिलिटीज वो चीजे होती है जो आपके जेब से पैसे ले ले या आपके पैसे खतम करे अमीर लोग इसी लिए अमीर होते है बिकॉज वो अपने एसेट्स बनाते हैं जबकि मिडल क्लास लोग बस लायबिलिटीज पे खर्च करते हैं मिसाल के तोर पर रमेश और सुरेश नाम के दो दोस्त थे दोनों सेम पोजिशन और सेम सैलरी पे काम करते थे जब भी उन्हें सैलरी मिलती रमेश अपनी सैलरी से नए कपड़े नए गैजट्स नए फोन बाइक या कार ऐसी चीज़े खरीटता था जो उसे अमीर जैसा फील कराती थी पर वो ये नहीं समझता था कि ये सारी चीज़े लायबिलिटीज है जो उसके पैसे उससे ले रही है ना कि बस जब वो उने खरीदता है तब बल्कि आगे भी मेंटेनिंस बगेरा के लिए जिसकी वैल्यू वक्त के साथ कम हो जाईी और ना ही वो उससे आगे कुछ पैसों का प्रॉफिट देगी बट सुरेश ऐसा नहीं था वो ये सारी चीज़े नहीं खरीदता था जब तक कि उसके लिए बहुत ज़रूरी ना हो वो चीज़ खरीदना वो पैसे जमा करता था और एसेट्स पे खर्च करता था जैसे के स्टॉक्स, बॉर्ण्स, रियल एस्टेट अपनी खुद की स्किल्स बढ़ाने के लिए या कुछ सीखने के लिए जो उसे आगे और पैसे बना के दे दो साल बाद सुरेश करोड़ पती बन गया जबकि रमेश वैसे का वैसा अपनी कम सेलेरी को कोस्ता रह गया और कहता था कम सेलेरी उसके मिडल क्लास होने का रीजन है एक गरीब इंसान का कैश फ्लो कुछ इस तरह होता है उसे पैसे मिलते है और फिर वो पैसे उसकी जरूरी खर्चों में खतम हो जाते है एक मिडल क्लास का कैश फ्लो थोड़ा सा अलग होता है उसे पैसे मिलते है वो पैसे जरूरी खर्चों और लायबिलिटीज में खतम कर देता है इसलिए middle class और गरीब में ज़्यादा फर्क नहीं है mostly middle class लोगों को लगता है उनका घर उनका asset है पर ऐसा नहीं है आपका घर आपको पैसे बना के नहीं देता unless आप उसको भाड़े पे दो जबके अमीर लोगों का cash flow ऐसा होता है उन्हें पैसे मिलते हैं वो उस पैसो से अपने assets बनाते हैं पहले और फिर उससे बने पैसो से खर्चा करते हैं इसलिए वो अमीर होते जाते हैं क्योंकि उनके income के source बढ़ते जाते हैं अगर आपको अमीर बनना है तो ये बात याद रखे अच्छे से इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप कितना कमा रहे हैं बलकि आप उन पैसो को कैसे और कहां खर्च कर रहे हैं ये important है आपको consumer की सोच से बाहर आकर investor की सोच अपनानी पड़ेगी लोग complain करते हैं उनकी खराब condition का reason उनकी कम salary है और salary बढ़ेगी तो वो आराम से रहेंगे पर problem ये है कि income बढ़ने के बाद लोगों के खर्चे जादा बढ़ जाते हैं क्योंकि जादा पैसे जादा अच्छी चीज़े खरीदने पर मजबूर करता है जैसे कि एक बहतर phone, car, घर जो कि सब फिर से बस liabilities है जो आपको कभी अमीर बनने नहीं देगी ये बाते मैंने Robert Kiyosaki की बुक Ridge Dad Poor Dad से पड़ी है जो वो पहली बुक थी जिसने मेरी सोच चेंज की और बहतर बनाई अगर आपको ये बाते अच्छी लगी तो like करे अपने views कमेंट करे और finally subscribe करे मैं आपको ऐसी काम की बाते जो मैंने दुनिया के कुछ सबसे समझदार लोगों से सीखी है शेर करूँगा जो आपको successful बनने में मदद करेगी और आखिर में thanks for watching